पहले प्रियंका पे बोलना चाहेंगे, Priyanka Gandhi पर।
बिल्कुल, Priyanka, देखिए Priyanka Gandhi पे मुझे लगता है कि पहले उसके दो मतलब आ, उन तस्वीरों से दो पक्ष हैं, जैसे एक के के शर्मा का पक्ष है, एक सुरेंद्र राजपूत जी का पक्ष है।
हाँ।
दोनों पक्ष अपने अपने तरीके से उसकी तस्वीर पेश करेंगे। एक उसको वंशवाद के तौर पे पेश करेगा, हाँ। दूसरा एक पेश करेगा कि परिवार कैसे एकजुट हो रहा है और Priyanka Gandhi कैसे जो है वहां पर जब जा रही है तो एक उनको असली इसकी जो कहानी है, जो इसके बाद दिक्कत शुरू होती है थोड़ा सा rahul gandhi के लिए, मेरा अपना मानना है मानक जी, क्योंकि निश्चित तौर पर rahul gandhi और Priyanka Gandhi के बीच में भले कुछ ना हो, लेकिन राजनीति एक ऐसी चीज होती है कि उसमें ये लोग तुलनात्मक अध्ययन करेंगे करेंगे जरूर। मुझे याद है कि जिस समय Priyanka Gandhi रायबरेली और अमेठी में जब चुनावी पूरा अपना देखती थी, कार्यक्रम देखती थी पूरा, जब पूरा अभियान देखती थी, ये सच्चाई है कि सोनिया गांधी के लिए भी ज्यादा पहले उन्होंने काम वहां पर किया, लेकिन संसद की राजनीति अब उनकी शुरू हो पा रही है।
कि मतलब congress के इस समय लोकसभा में कितनी सीट? चुनाव आयोग से देख के बताओ,
अच्छा, ये तो ठीक है कि संसद के अंदर पहली बेंच में बैठेंगे rahul gandhi, मुझे लगता है Priyanka जी पहली बार की चूंकि सांसद हैं तो कहीं पीछे बैठेंगी, तो वो दूरी तो पार्टी में साफ-साफ दिखाई पड़ेगी क्या चीजें हैं।
चुनाव आयोग से देख निकल जाओगे।
तो एक Priyanka Gandhi के जाने से congress को कोई वहां पर फायदा होने जा रहा है, मुझे ऐसा नहीं लगता। हाँ ठीक है, rahul gandhi के बाद एक और गांधी वहां पर पहुंचेंगे, तो पहले सोनिया गांधी वहां पर थी ना, तो Priyanka Gandhi आ गई तो इससे बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। हाँ, नेता प्रतिपक्ष के तौर पर rahul gandhi ज्यादा वोकल हैं, ज्यादा आक्रामक हैं आज की तारीख में, यहां तक तो चीजें ठीक है। तो ये तस्वीर मुझे लगता है सिर्फ यहीं तक आज का फोटो ऑप्ट है। इसके बाद Priyanka Gandhi किस तरीके से वहां पर बोलती हैं, अपने आप को वहां पर पेश करती हैं, ये ज्यादा महत्वपूर्ण होगा। अब दूसरी बात जो चल रही थी jharkhand और महाराष्ट्र को लेकर, मुझे लगता है कि मसला ये है सुरेंद्र भाई जो लगातार कर रहे थे, संकट की तो बात जाने दीजिए, तो मसला सिर्फ यहां पर यह है कि congress या india गठबंधन उन राज्यों में ज्यादा अच्छा प्रदर्शन कर पा रहा है जहां पर सहयोगी दल ज्यादा मजबूत हैं। आप कर्नाटक और तेलंगाना, हिमाचल को अगर छोड़ दें तो ज्यादातर जगहों पर india गठबंधन जहां पर कर रहा, भले ही आप कोई कुछ भी कह ले, भारतीय जनता पार्टी का जो विजय रथ थोड़ा सा कमजोर पड़ा 2024 के चुनाव में, उसकी सबसे बड़ी वजह अगर आप किसी को कहेंगे तो पहले हैं akhilesh yadav, जिन्होंने पीडीए का फार्मूला दिया। संविधान का नैरेटिव निश्चित तौर पर चल रहा था, लेकिन akhilesh yadav ने जिस तरीके से टिकटों का वितरण किया, मैं उत्तर प्रदेश से ही आता हूं और उत्तर प्रदेश को ज्यादा जानता हूं, बाकी मनोज जी भी और सुरेंद्र जी भी सब लोग वहीं से आते हैं, इसलिए ज्यादा जानते हैं के के जी भी। वहां पर akhilesh yadav जब वहां पर इंजन थे तो congress जब वहां बोगी के तरीके से थी तो वहां पर उसकी भी पैसेंजर सीट्स भरी हुई नजर आई, यहां पर तक तो ठीक है। इसके बाद अब अगर आ जाइए महाराष्ट्र में, तो महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी में अगर कायदे से इंजन का काम करना था congress को, लेकिन वहां पर शरद पवार वहां पर फैसले लेते रहे। उसी तरीके से उद्धव ठाकरे अपना मुझे मुख्यमंत्री बना दीजिए, तो ये बात तो ठीक है कि मुख्यमंत्री पद तक लड़ाई सीमित रह गई महाविकास अघाड़ी की, और महायुति वहां पर सत्ता के लिए एकजुट होता दिखाई पड़ा, जबकि लड़ाई उनके यहां भी बहुत ज्यादा है जो आज तक दिखाई पड़ रही है, ऐसा कि नहीं, नहीं था। अब jharkhand की जीत की भी अगर आप समीक्षा करेंगे तो आप पाएंगे कि वहां पर इस जीत के नायक के रूप में hemant soren उभर करें, इसमें किसी को कोई दो राय नहीं होना चाहिए।
hemant soren.
भारतीय जनता पार्टी के पास वहां पर आयातित नेता थे, जो हम लोग कह रहे थे hemant soren बनाम हेमंत विश्व शर्मा।
हाँ।
कुल मिला के वहां पर उनका स्थानीय नेता, चाहे रघुवर दास जी भाई अर्जुन मुंडा, मगर आदिवासी नेता की बात करें तो चाहे वो बाबूलाल मरांडी हो या अर्जुन मुंडा हो, ये लोग अपनी जो एसटी सीट्स हैं वहां से लड़ने तक को तैयार नहीं थे। तो क्या एक अनुसूचित जनजाति के नेता से ये लोग वहां पर चुनाव लड़ते हैं, मतलब क्या करते हैं?
हाँ।
तो मुझे लगता है कि congress का जो ये जो मसले की जो बात बार बार हो रही है, वो मसला सिर्फ ये है कि congress को ये समझना पड़ेगा कि जहां पर सहयोगी मजबूत हैं वहां पर तो वो एकजुट होकर थोड़ा सा वहां पर नतीजों में फर्क डाल पा रहे हैं, लेकिन जहां पर उनको लीड करना है वो नहीं कर पा रहे हैं। और इसकी एक बानगी है, ये जो india गठबंधन की जो तस्वीर थी ना, ये भी एक चिंताजनक तस्वीर है।
हाँ।
चिंताजनक तस्वीर इस लिहाज से है, जब कल्याण बनर्जी कह रहे हैं कि india का नेतृत्व किसी और को देना चाहिए, वो नहीं कर पा रही congress, तो निश्चित तौर पर जब सहयोगी मजबूत होते जा रहे हैं तो जो जो एक न्यूक्लियस एंटी मोदी न्यूक्लियस है, जो एंटी bjp न्यूक्लियस की जो बात है, उस नाभिक में कौन होगा, एक बहुत बड़ा सवाल है। मुझे लगता है ये बड़ा प्रश्न है manak जी, ये एक चीज है। और मुझे लगता है कि आ, मसला एक और है सुरेंद्र भाई, आप bjp की पत्रकारों की और देश की तो खैर चिंता सबको करनी चाहिए, हम सबको करनी चाहिए। मुझे लगता है पार्टी के जो मूल मुद्दे हैं उस पर थोड़ी अगर चर्चा हो जाए, थोड़ा सा उसकी तरफ भी देख ले अगर पार्टी, तो ज्यादा अच्छा होगा। बाकी तो खैर बाकी संकट में जो होते हैं, संकट से निकलने में हम लोग तो संकट में पत्रकार हैं, और मतलब हमारे साथ क्या है, मतलब बाकी प्रधानमंत्री झोला उठा के चले ना चले, हम लोग का तो झोला तैयार रहता है, तो इसलिए बहुत ज्यादा दिक्कत है नहीं हमारे सामने। तो कुल मिला के हमारा काम तो बहुत आसानी से चल जाता है, इसलिए
नहीं, लेकिन फिर
ओके,
हम किसी संकट में नहीं, देश संकट
फिर भी आपको अपमानित किया
बहुत बढ़िया,
में नहीं होना चाहिए।
जाएगा तो हम
बहुत बढ़िया।
और हाँ, लोकतंत्र का अपमान करना बंद करिए।
लोगों को चिंता है ना।
एक जगह जीते हैं, एक जगह हारे, तो उसको उसी सहर्षता के साथ, विराटता के साथ स्वीकार करिए।
ओके, मेरे पास, मेरे पास माफी के साथ सब बोलना चाह रहे हैं, माफी के साथ मेरे पास टाइम बिल्कुल खत्म हो गया है।
नहीं राज, राज भाई जो बात कह रहे हैं राज भैया।